Prabhu Yeshu मसीह के नाम में आपको अनंत जीवन की आशीष मिले। Bible में लूका 18 अध्याय 9 वचन से हम पढ़ते हैं, और उसने कितनों से जो अपने ऊपर भरोसा रखते थे कि हम धर्मी हैं और औरों को तुच्छ जानते थे, यह दृष्टांत कहा कि दो मनुष्य प्रार्थना के घर में प्रार्थना करने के लिए गए। एक Dharm Guru था और दूसरा चूँगी लेने वाला व्यक्ति था। Dharm Guru खड़ा होकर अपने मन में यों प्रार्थना करने लगा कि हे परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ कि मैं और लोगों की तरह अंधेर करने वाला, अन्यायी और व्यभिचारी नहीं, और ना इस चूँगी लेने वाले के समान हूँ। मैं सप्ताह में दो बार उपवास करता हूँ, मैं अपनी सब कमाई का दसवां अंश भी देता हूँ। परंतु चूँगी लेने वाले ने दूर खड़े होकर आकाश की ओर आँखें उठाना भी ना चाहा, वरन अपनी छाती पीट पीट कर कहा, हे परमेश्वर, मुझ पापी पर दया कर। मैं तुमसे कहता हूँ कि वह दूसरा Dharm Guru नहीं, परंतु यह महसूल लेने वाला धर्मी ठहराया जाकर अपने घर गया, क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वह छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। दो व्यक्ति थे, एक Dharm Guru था और दूसरा चूँगी लेने वाला या महसूल लेने वाला। Dharm Guru हम जानते हैं कैसे होते हैं, मुझे समझाने की आवश्यकता नहीं है, है ना। लेकिन महसूल लेने वाला उन दिनों या जो चुंगी लेते थे वो बड़ा बुरा जीवन बिताते थे। ज़्यादातर उनको बहुत ऊपर का पैसा मिलता था, गरीबों को लूटते थे, ज़्यादा टैक्स लेते थे, डराते थे, धमकाते थे, और इसलिए उनके पास ऊपर का काफ़ी पैसा होता था जो वो बुरी चीज़ों में खर्चते थे, अय्याशी में खर्चते थे, है ना। और जैसे जब ज़्यादा पैसा मिलता है और मुफ्त का मिलता है, हराम का मिलता है, तो एक आदमी कैसे खर्चता है, वैसे वो खर्चते थे और उनका जीवन वास्तव में एक अय्याशी का और लुच्चा जीवन होता था, ज़्यादातर चुंगी लेने वालों का। लेकिन हम देखते फिर भी ये चुंगी लेने वाला प्रार्थना के घर में आया। क्यों आया? इसका जीवन खाली था, खोखला था, है ना, और बेचैन था। इसके पास सामान बहुत था, पैसे बहुत थे, सब कुछ था, लेकिन इसके मन में खालीपन था और कोई शांति नहीं थी, बेचैन था, इसलिए प्रार्थना के घर में आया।
और Dharm Guru, इसकी तो बात क्या कहें, ये जब प्रार्थना के घर में खड़ा होकर प्रार्थना करता है मनी मन में, तो परमेश्वर को ये बताता है कि देख परमेश्वर, मैं कितना अच्छा हूं, मैं अंधेर नहीं करता, मैं व्यभिचार नहीं करता, मैं कोई बुराई नहीं करता, और ये जो व्यक्ति परमेश्वर खड़ा है ना मेरे पास, ये चुंगी लेने वाला, मैं इसके समान भी नहीं हूं, ये तो बहुत बुरा आदमी है, मैं ऐसा नहीं हूं, मैं तो सप्ताह में दो बार उपवास रखता हूं, जो भी मुझे दान मिलता है उसमें से दसवां अंश दान मैं तुझे वापस लौटा के देता हूं। तो वो अपनी बड़ाई परमेश्वर के सामने कर रहा था, उसको अपने जीवन में कोई भी गलती नहीं दिख रही थी। Dharm Guru था, औरों को तुच्छ जानता था। लेकिन फिर Prabhu Yishu उस चुंगी लेने के वाले के बारे में बताता है कि उसने आकाश की तरफ, वो आंगन में खड़ा था प्रार्थना के घर के, आकाश की तरफ देखा भी नहीं, परंतु अपनी छाती पीट पीट कर कहा, हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर, हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर। वो जानता था कि मेरा जीवन इतना बुरा है कि सिर्फ परमेश्वर की दया ही मुझे एक्सेप्ट कर सकती है, मुझे ग्रहण कर सकती है, नहीं तो मेरे पापों के कारण मेरा तो विनाश होना निश्चित है। और Prabhu Yishu कहता है, ये व्यक्ति, इन दोनों में से ये चुंगी लेने वाला व्यक्ति धर्मी होकर घर गया। Dharm Guru धर्मी नहीं ठहरा। Bible के अनुसार धर्मी का क्या अर्थ है? धर्मी का अर्थ है कि एक व्यक्ति जो बाइज्जत बरी किया गया, परमेश्वर की दृष्टि में परमेश्वर ने उसको ऐसे घोषित किया कि मैं इसके अंदर कोई भी पाप नहीं देखता। यह होता है धर्मी का अर्थ। और Prabhu Yishu कहता है, ये चुंगी लेने वाला व्यक्ति धर्मी होकर घर गया। क्यों? क्योंकि परमेश्वर ने उसको धर्मी ठहराया। आपके जीवन कैसा भी रहा हो, कितने भी पाप रहे हो, लेकिन अगर आप चुंगी लेने वाले की तरह टूटे हुए मन के साथ, सच्चे हृदय के साथ परमेश्वर के उपस्थिति में आते हो, अपने दिल की सच्चाई से खामोशी में Prabhu Yishu के पास आते हो, तो परमेश्वर आपको भी धर्मी ठहराएगा अगर आप सच्चे दिल से पश्चाताप करेंगे। और Prabhu Yishu इसलिए आपको धर्मी ठहराएगा क्योंकि उसने आपके लिए अपने प्राण क्रूस पर दिए और अपना पवित्र खून बहा दिया ताकि आपके पाप धुल सके। वह तीसरे दिन जी उठा। ये इस बात का सबूत है कि उसका बलिदान परमेश्वर पिता ने ग्रहण किया है। Yeshu के लहू में इतनी अद्भुत सामर्थ्य है, इतनी बड़ी सामर्थ्य है कि आपके काले से काले, घिनौने से घिनौने, किसी भी रंग के क्यों क्यों न हो, लाल हो, अगरवानी, कैसे भी पाप क्यों न हो, Yeshu का लहू आपको धोकर पवित्र कर सकता है।
आपके सारे दाग और धब्बे जो कोई नहीं जानता, Yeshu का लहू उसको धो डालेगा और परमेश्वर कहेगा, ये मेरा बच्चा, ये मेरी बच्ची धर्मी है। और तब आप अनंत काल के लिए परमेश्वर के साथ अनंत जीवन में वास करोगे। परमेश्वर आपको आशीष दे।